आज हम unboxing करेंगे एरिएटे के steam iron की। ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ की है। इसकी पावर 2200 वाट्स है। ये इसका फ्रंट डिस्प्ले है पैकेट का। अगर डिफरेंट अगर हम दूसरी स्पेसिफिकेशंस देखें तो इसके बारे में ही बता रहे हैं कि ये सेल्फ क्लीनिंग सिस्टम है इसमें। सेरामिक की नीचे प्लेट है और नॉन स्लिप हैंडी हैंडल है इसका। चलिए फिर इसको खोलते हैं और अंदर से देखते हैं जनाब कि क्या निकलता है। जनाब तो ये हमारी steam iron बाय एरिएटे, इसको खोलते हैं। ये एक इसके साथ ग्लास है मेजरिंग स्केल <clears throat> के साथ। इसमें डिफरेंट निशान बने हुए हैं कि आप कहाँ तक पानी भर सकते हैं। डिफरेंट लेवल्स इसके ऊपर बने हुए हैं। ये इसकी बुकलेट्स हैं, मैनुअल्स हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस में, जिसमें अंग्रेज़ी भी शामिल है। मैं आपको दूसरी एक और वीडियो रिकॉर्ड करूँगी जिसमें मैं आपको इसका पूरा मैनुअल पढ़ के दिखाऊँगी कि इसके मैनुअल में क्या लिखा है, कैसे इस्तेमाल करते हैं, क्या इसको इस्तेमाल करते वक्त एहतियात करनी चाहिए, क्या किस चीज़ से ये ख़राब हो सकती है, अगर ये हल्की फुल्की ख़राब हो जाए तो किस किस्म की ख़राबियाँ इसमें हो सकती हैं और फिर उन ख़राबियों को कैसे दूर कर सकते हैं। ये सारी बातें इस मैनुअल में लिखी होती हैं। iron के बारे में मैं आपको अपना एक इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस शेयर करूँ कि मैंने सुना हुआ था इसके बारे में कि बड़ी अच्छी होती है, बड़ी हैंडी होती है और इससे इस्त्री आसान हो जाती है। तो जब मैंने ख़रीदने का इसका इरादा किया कि मुझे इंटरनेट के ऊपर एक डील नज़र आई जिसमें मुझे बहुत अच्छे प्राइस पे नज़र आ रही थी, तो मैंने दो iron ख़रीदी। लेकिन ख़रीदने से पहले मैंने इसके ऑनलाइन मैंने इसके वो unboxing चेक किए ना, तो उसमें मुझे परेशान हुई। मैंने कहा ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है, इसमें तो बहुत सारे बटन होते हैं, बहुत सारे निशान होते हैं, ये तो मैं परेशान हो जाऊँगी। लेकिन जब मैंने इसको इस्तेमाल किया तो मुझे पता चला ऐसा नहीं है। थोड़ी सी एहतियात के साथ आप इसको इस्तेमाल करें तो आपका iron का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो जाता है। अच्छा, ये इसका बेस है जो सेरामिक प्लेट है। यहाँ पर इसकी पावर के बारे में आपको डिटेल में बताया हुआ है कि इसका इनपुट आपने क्या रखना है। यहाँ पर यही बताया हुआ है कि इसमें सेल्फ क्लीनिंग सिस्टम है, इसमें स्टीम सामने की तरफ से आती है और इसमें स्टीम बूस्टर का ऑप्शन भी मौजूद है। इसके अलावा यहाँ पर जो बताया हुआ है ये इसका वायर है। ये अच्छा तकरीबन डेढ़ मीटर लंबा इसका वायर है। हेड इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ताकि शॉर्ट सर्किट वगैरह ना हो सके। ओवरऑल क्वालिटी वायर की, इसके हेड की, इस्त्री की काफ़ी अच्छी लग रही है। अच्छा जी, अब आते हैं इसकी दूसरी तफसीलात की तरफ। ये देखिए जनाब, जब इसको उठाते हैं तो सबसे पहले हमें सामने दो पर्पल बटन नज़र आते हैं और एक छोटा सा छोटा पर्पल एंड वाइट बटन नज़र आता है। देखते हैं ये क्या है। दो पर्पल बटन में से एक बटन पर बना हुआ है शावर या पानी के कतरे, दूसरे पे बना हुआ है बादल। पानी के कतरे को वाले बटन को दबाने से स्प्रे होगा पानी का, शावर होगा, तो हमें अलग से स्प्रे बॉटल लेने की ज़रूरत नहीं कपड़ों को गीला करने के लिए। सिर्फ ये बटन दबाएंगे तो हमारे कपड़ों पर स्प्रे निकलेगा। जो बादल वाला बटन है उसमें से गर्म धुआं या स्टीम निकलेगा जिससे हमारे कपड़ों की सिलवटें दूर होंगी। अच्छा, ये वाला बटन जो है ये स्टीम लेवल सिलेक्टर है जिससे हम ये एडजस्ट कर सकते हैं कि स्टीम ज़्यादा आए, कम आए, कैसी आए। तो इसमें बेसिकली तीन लेवल्स हैं जिसमें आप अपनी स्टीम की लेवल्स को सेट कर सकते हैं।
अच्छा जी, अब आगे देखते हैं कि आगे क्या है। ये जो हमें सफ़ेद सा गोल सा बटन नज़र आ रहा है यह है स्प्रे नोज़ल। असल में यहाँ से पानी बाहर निकलता है जिससे हमारे कपड़े गीले हो जाते हैं। और ये देखिए ये क्या है, water tank filling cover. Basically ये वाटर टैंक है जिसका ये वाइट कवर है, इसमें आप पानी डालते हैं उस ग्लास जो साथ दिया हुआ है, बिल्कुल नाप के एग्जैक्टली जितना पानी आपको कहा गया है उतना ही पानी आपने नाप के डालना है तो आपकी इस्त्री बिल्कुल सही फंक्शन करेगी, अदरवाइज़ इस्त्री में मसले आना शुरू हो जाते हैं। ठीक है जनाब, तो ये हमने देखा अपना इस्त्री का फ्रंट व्यू है, ये स्टील कवर है, नीचे सेरामिक प्लेट है। यहाँ पर अगर हम इधर मुड़ के देखते हैं तो यहाँ पर वही तीन निशान दोबारा बताए हुए हैं जिसमें लिखा हुआ है कि भाई सेल्फ क्लीनिंग होती है, स्टीम होता है, शावर होता है। ये इसका एक डायल है। ये टेम्परेचर एडजस्टमेंट नॉब है जो आप इस्त्री को जब टेम्परेचर कम या ज़्यादा करना चाहते हैं, कम गर्म या ज़्यादा गर्म अपने हिसाब से आप करना चाहते हैं। ये वायर का सिस्टम भाई बहुत अच्छा है। इसके साथ यहाँ वायर के बेस पे एक बॉल लगी हुई है, तो जब तार मूव करता है या इस्त्री आप मूव करती है तो ये बॉल भी साथ साथ मूव करता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि आपके तार के कटने के या टूटने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, मिनिमाइज़ हो जाते हैं। तो ये वाला तो मुझे सिस्टम इसका बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है क्योंकि दूसरी इस्त्री में ये चीज़ें तार यहाँ से कटना शुरू हो जाता है। ये लाइट है जो इस्त्री के थर्मोस्टेट के ऑन या ऑफ़ होने के साथ साथ जलती या बुझती है। जब इस्त्री गर्म होती है तो उस वक्त ये ऑन होती है और जब इस्त्री ख़ुद को ठंडा करने के लिए थोड़ी देर के लिए अपने आप को ऑफ़ खुद ब खुद ऑफ़ होती है तो ये बटन भी ऑफ़ हो जाता है। अच्छा, यहाँ पर ये purple button self cleaning button है। जब इस, जब हम इस्त्री में पानी भरते हैं ना तो पानी के साथ कुछ कुछ ज़र्रात इसके नीचे वाली बेस की सुराख में जो है ना वो मिनरल्स के ज़र्रात होते हैं जो फंसना शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये सेल्फ क्लीनिंग बटन दबा देने से और इस्त्री को ऑन करके जब हम ये दबा देते हैं तो ये खुद से इसमें से ऐसे गर्म भाप निकलती है और ये इसके सुराख साफ़ हो जाते हैं। तो ये इस्त्री का सेल्फ क्लीनिंग सिस्टम है। चलिए, हमने नोज़ल देखा, ये हमने यहाँ से पानी भरना है, फिलिंग टैंक देखा जो एग्जैक्टली कप के बराबर भरना है, मैं बार बार बता रही हूँ आपको। तो ये था भाई हमारा आज का रिव्यू, हमारा unboxing था हमारी steam iron का जो एरिएटे कंपनी की है। इनका ये दावा है कि इन्होंने ये इस्त्री दुबई से इम्पोर्ट की है और इसके इनको बहुत ही अच्छा फीडबैक आया है, राइट। तो और साथ में एक ग्लास मिला है इसके।